नमस्कार दोस्तों, आप सबका हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि गुरु सभी ग्रहों में सबसे ज़्यादा शुभ ग्रह माने जाते हैं और गुरु का हम सबके जीवन में बहुत ही ज़्यादा महत्व भी होता है, क्योंकि हमारे जीवन के सभी शुभ कार्यों में गुरु के गोचर की भूमिका बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। गुरु का वक्री होना व मार्गी होना भी हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अभी 13 सितंबर 2020 से पहले गुरु अपनी वक्री अवस्था में चल रहे थे, किंतु 13 सितंबर से गुरु मार्गी हो चुके हैं और गुरु का मार्गी होना सभी जातकों के जीवन में बहुत खुशियाँ लेकर आता है। अभी गुरु धनु राशि में यानी अपनी स्वयं की राशि में गोचर कर रहे हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। किंतु 20 नवंबर से गुरु का गोचर धनु राशि से मकर राशि में हो जाएगा, जो कि गुरु की नीच राशि है और यहाँ पर गुरु 5 अप्रैल 2021 तक रहने वाले हैं। और शनि के यहाँ पर पहले से ही मौजूद होने के कारण से गुरु का यहाँ पर नीच भंग भी हो जाएगा और आपको गुरु के अशुभ फल की जगह शुभ फल ही प्राप्त होंगे। मिथुन लगन वाले जातकों की कुंडली में गुरु का गोचर अभी सप्तम भाव में चल रहा है, जिससे कि हंस योग का निर्माण भी हो रहा है, जो कि बहुत ही ज़्यादा शुभ योग होता है। शनि आपके अष्टम भाव में गोचर कर रहे हैं। यहाँ काम धंधे में सावधानी रखना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि शनि की तीसरी दृष्टि आपके कर्म भाव पर है, जो कि हमारा काम धंधे का भाव भी होता है। कुछ गड़बड़ ना हो इस बात का ध्यान रखें, वरना आपकी समाज में इज्जत पर भी आँच आ सकती है। 20 नवंबर 2020 को गुरु भी आपके अष्टम भाव में शनि के साथ में आ जाएंगे। शनि पाप ग्रह हैं और गुरु शुभ ग्रह हैं, तो गुरु यहाँ पर शनि पर कुछ लगाम भी लगाएंगे। साथ ही मकर राशि में गुरु नीच के भी होते हैं, किंतु शनि के यहाँ पर होने से गुरु का नीच भंग राजयोग भी बनेगा। किंतु अष्टम भाव में होने के कारण यहाँ पर आपको गुरु का फल बहुत अच्छा नहीं मिल सकेगा। किंतु यदि आपकी कुंडली में गुरु की स्थिति बहुत अच्छी है, तब आपको गुरु के शुभ फल प्राप्त हो सकेंगे। आपको किसी पुश्तैनी प्रॉपर्टी से भी लाभ हो सकता है। आप यदि रिसर्च या सीक्रेट एजेंसी से रिलेटेड कोई कार्य करते हैं तो उसमें आपको लाभ होने के योग बनेंगे। आपके विदेश यात्रा के भी इस समय में योग बन सकते हैं। धन आगमन के भी योग बनेंगे। परिवार या कुटुंब से भी कुछ आय के स्रोत बन सकते हैं। आपकी वाणी से भी आपको बहुत लाभ मिल सकता है। प्रॉपर्टी व व्हीकल संबंधी कार्यों में भी छोटी मोटी परेशानियां आ सकती हैं, किंतु उसका भी आप सॉल्यूशन बहुत जल्द ही पा लेंगे और उस कार्य को जल्दी से निपटा सकेंगे। तो दोस्तों, गुरु के गोचर से मिथुन लगन वालों को कुछ राहत मिलने वाली है, क्योंकि शनि अष्टम में रहकर आपको व्यापार में परेशानी दे रहे हैं। 20 नवंबर से आपकी यह परेशानी दूर होने वाली है।
दोस्तों, आपको यदि ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें। आप साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जिससे कि हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद।